नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Shiksha Academy के इस नए वीडियो में। तो दोस्तों, यह आज का वीडियो है संपूर्ण इतिहास का भाग तीसरा, जिसमें हम डिस्कस करने वाले हैं वेदों का संपूर्ण विवरण। तो दोस्तों, यह सीरीज जो चल रही है इतिहास का कंप्लीट सिलेबस की सीरीज है, जिसमें बिल्कुल सरल तरीके से आपको कंप्लीट कोर्स कराया जाएगा। तो चलिए दोस्तों, देर न करते हुए इस वीडियो को भी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं दोस्तों वेदों के विवरण के बारे में, ठीक है। तो भारतीय इतिहास के प्राचीन स्रोतों में सर्वप्रथम नाम वेदों का ही आता है, ठीक है। यानी कि जो भारतीय इतिहास के स्रोत हैं, इतिहास जानने का उनका सर्वप्रथम साक्ष्य या फिर जो भी सच्चा साक्ष्य मिलता है वह वेदों के द्वारा ही मिलता है, जो कि हंड्रेड परसेंट होता है या माना जाता है, ठीक है। वेदों की बात करें तो दोस्तों वेदों की संख्या चार होती है, ठीक है। या वेद की संख्या कितनी? चार वेद होते हैं। कौन कौन से? पहला ऋग्वेद है, दूसरा यजुर्वेद, तीसरा सामवेद और चौथा है अथर्ववेद। इन चारों वेदों की जानकारी हम आपके लिए आगे देंगे, यानी कि विवरण से इन, इन चारों वेदों का बिल्कुल बारीकी से विवरण करने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों बात करें वेदों की, दोस्तों वेदों का जो संकलन करता है उन्हें महर्षि कृष्ण द्वैपायन वेद व्यास को माना जाता है। यानी कि महर्षि जो कृष्ण द्वैपायन वेद व्यास हैं, इनके द्वारा वेदों का संकलन किया गया था, जिसके कारण है संकलनकर्ता माना जाता है, ठीक है। इसके बाद बात करते हैं ऋग्वेद के बारे में। दोस्तों यह जो ऋग्वेद है यह सर्वाधिक प्राचीन वेद है। इसकी रचना सप्त सैंधव क्षेत्र में की गई थी, यानी कि ऋग्वेद जो है सबसे पुराना पुराना वेद माना जाता है। इसकी रचना कहाँ की गई थी? सप्त सैंधव क्षेत्र में की गई थी, ठीक है। दोस्तों ऋग्वेद में दस मंडल, दो, दो हज़ार अट्ठाईस श्लोक एवं दस हज़ार छः सौ मंत्रों का उल्लेख मिलता है। कितने? दस मंडल, दो हज़ार अट्ठाईस श्लोक एवं दस हज़ार छः सौ मंत्रों का उल्लेख मिलता है, ठीक है। इसके बाद दोस्तों इस वेद को, इस वेद में जो, इस वेद में सूर्यदेव, अग्निदेव, इंद्रदेव और वरुण देव, इन सभी देवताओं की प्रार्थनाओं का संकलन किया गया है, यानी कि सभी की प्रार्थनाओं का विवरण मिलता है, ठीक है। दोस्तों ये जो बात करें तो पुरुष सूक्त की, दोस्तों ऋग्वेद में ही पुरुष सूक्त का उल्लेख किया गया है। कहाँ पर? दसवें मंडल में किया गया है, ठीक है। कहाँ पर? दसवें मंडल में किया गया है, जिसमें खास क्या है दोस्तों? जिसमें खास यह है कि इसमें चार वर्ण का विवरण किया गया है। कौन कौन से वर्ण? ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र का उल्लेख किया गया है। किसमें? ऋग्वेद के दसवें मंडल में किया गया है, ठीक है। और बात करें दोस्तों गायत्री मंत्र की, जो सर्वाधिक क्वेश्चन यहीं से बनते हैं। सर गायत्री मंत्र किसके लिए है, गायत्री मंत्र में किसकी स्तुति होती है दोस्तों? तो गायत्री मंत्र की बात करें तो ये दोस्तों सूर्य देव को समर्पित है और इसका उल्लेख कहाँ पर? ऋग्वेद के तीसरे मंडल में मिलता है। कहाँ पर? तीसरे मंडल में मिलता है, ठीक है।
इसके बाद बात करें तो यजुर्वेद के बारे में। दूसरे नंबर का अपना वेद है यजुर्वेद। तो दोस्तों यजु का अर्थ क्या होता है? यजु का अर्थ होता है यज्ञ, ठीक है। यजु का अर्थ होता है यज्ञ। इसमें इसमें बड़े बड़े यज्ञों के नियम व विधियों का उल्लेख किया गया है, ठीक है। दोस्तों यजुर्वेद को कर्मकांड प्रधान ग्रंथ भी कहा जाता है, ठीक है। यजुर्वेद को कर्मकांड कर्मकांड प्रधान ग्रंथ भी कहा जाता है, ठीक है। इसके बाद करें दोस्तों यह जो यजुर्वेद है यह दो प्रकार में बटा हुआ है, यानी कि दो भाग में बटा हुआ है। कौन कौन से? कृष्ण यजुर्वेद और शुक्ल यजुर्वेद, इसके दो प्रकार होते हैं, यानी कि बटे हुए हैं। दोस्तों यह एकमात्र ऐसा ग्रंथ वेद है जिसमें जिसकी रचना गद्य एवं पद्य दोनों में की गई थी, ठीक है। यह एकमात्र ऐसा ग्रंथ है, ग्रंथ कहें या फिर वेद है जिसकी रचना गद्य एवं पद्य दोनों में की गई है, ठीक है। इसके बाद बात करते हैं वेद नंबर तीसरे की, जो है साम वेद। दोस्तों साम का अर्थ होता है गीत या संगीत होता है, ठीक है। साम का अर्थ है गीत या संगीत। दोस्तों सामवेद को भारतीय संगीत का स्रोत माना जाता है, या फिर कहें कि भारतीय संगीत का जन्मदाता सामवेद को ही माना जाता है, ठीक है। दोस्तों सामवेद का अध्ययन अध्ययन या वाचन करने वाले को उद्गाता कहते हैं, ठीक है। क्या कहते हैं? उद्गाता कहते हैं, उद्गाता कहते हैं, ठीक है। इसके बाद बात करें लास्ट अपना वेद है अथर्ववेद। दोस्तों अथर्ववेद का अर्थ होता है पवित्र व जादू टोना, ठीक है। अर्थात जो अथर्ववेद है इस वेद में जादू टोना, रोग निवारण, राजभक्ति और अंधविश्वासों का वर्णन मिलता है या वर्णन किया गया है, ठीक है। इसलिए इसे जादू टोना वाला ग्रंथ वेद भी कहा जाता है। दोस्तों इस ग्रह इस वेद को सबसे नया वेद भी माना जाता है, क्योंकि यह सबसे बाद में रचा गया था, इसलिए यह सबसे नया वेद माना जाता है। और सबसे पुराना वेद किसको माना जाता है? सबसे पुराना वेद माना जाता है ऋग्वेद को, ठीक है। दोस्तों यह वीडियो तो यहीं पर होती है समाप्त। यदि आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। यदि इसमें कुछ गलती हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में करके कमेंट जरूर करें। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों बाय।